तो आज का लेक्चर बहुत इंट्रस्टिंग चेप्टर है और जो छोटे बच्चे होते हैं जो छोटे चोटी क्लासिज में लाइक सेवन एट तो उन क्लासिज के अंदर कुछ ऐसे टॉपिक्स आगे हुए हैं स्लेवर्स के इंदर जिनके बारे में उनको थोड़ा सा क्रैम क पड़ता है लाइक की एनने है तो उसका आयन बनेगा एनने पॉजिटिव क्यों बना वह एनने टू पोस्टिव क्यों नहीं बना यह उसके उपर नेगिटिव क्यों नहीं आया ठीक है यह सब जो चीजें होते हैं वह क्वेशन मां को रहती हैं उनके दिमाग के अंदर और स्टीचर उनको explain करता है तो भी उनको समझ नहीं आपाते क्योंकि इतना टाइम भी नहीं होता तो यह कुछ छोटे-छोटे जो डाउट्स हैं आज वह क्लियर होने जाएंगे जैसे atom क्या होता है compound क्या होता है molecule क्या होता है कटाइन क्या होता है चार्ज क्यों आता है ठीक है तो ऐसा क्या होता है कि चार्ज हमेशा आना जरूरी होता है compound क्यों बनते हैं element क्या होता है बहुत सारे questions है तो अब देखो सबसे पहले अब आप सोच रहोगे कि मैम ने यह क्या बना दिया यहां पर ठीक है सबसे पहले क्या होता है कि 118 elements जो थे scientists ने discover कि जैसे आपके घर मे आप अब आपने घर में चीजों को देखो नॉन लिविंग थींग्स के आपको मैं अलमीरा इलमीरा है स्टील से बनी होई आपको वोड़न एलमीरा है मैं को तो कारबन की बनी होती है तो घर के अंदर आप बहुत साइच चीज़े देखते हो वो किसी ना किसी चीज से मिलक बर बड़नई होती है तो क्या होता है कि जो स्टेट्स ओव मैटर हैं वो किसी ना किसी चीज से मिलकर पने हुए हैं ठीक है तो ऐसे वर मेरा की बात करूं से मिलकर बना और स्टीन क्या होता है आरइनour कार्बन को मिक्स करके स्टील बनताहि है आरइन और कारवन beginning वह elements है ठीक है और element जो एक element होता है अगर मैं बात करो एक इतना पीस है iron का तो उसके नदर वह सारे चोटे-चोटे atoms होंगे iron की ठीक है तो अब elements क्या है elements को मैं तुमें बता दिया कि जितने वी states of matter कुछ ना कुछ किसी किसी elements, element के हैं, अब ये देखो, ये क्या है, ये मैंने periodic table बनाने का कुछ starting दिखाई है, एक्चुल में ऐसा periodic table क्या है, जो मैंने 1, 2, 10 हर बच्चे को आने चाहिए, अगर आप 7th class में हो, 6th, 7th class में हो, 8th class तक आपको 20 तक आने चाहिए, 9th तक आपको 30 तक elements जरूर आने चाहिए, 1, 2, 13, exact series में, सबसे पहले ये periodic table है, periodic table, periodic table के अंदर जब हम elements को arrange करते हैं, तो उनको, उनके atomic number के basis पर करते हैं, मतलब उनकी numbering के basis पर करते हैं, एक element का, एक element अगर मैं लूँ, उसके पास क्या होता है, एक होता है, atomic number, कि वो कब discover हुआ, जो पहले discover हुआ, उसका पहले नाम दे दिया, ठीक है, तो atomic number, उसके numbering क्या है, दूसरा होता है, atomic mass, ठीक है, उसका भार कितना है, उसका mass कितना है, ठीक है, अब देखो, अब atomic number के basis इस पर हमने अरेंज किया हुआ है तो हाइडोजन यहां लिखा है उसके बाद जो हाइडोजन है यह वन है और यहां पर हीलियम टू उसके बाद यह लीथियम थ्री फोर फाइव सेक्स सेवन एट नाइन अब आप कोगे कि मैं इसको ऐसे अरेंज क्यों किया गया ठीक है वो ए मैंने आपको नंबरिंग बताई 10 तक वहां गया 11 12 ऐसी 13 14 15 16 यहां पर 18 आजएगा ठीक है तो ऐसी यहां पर 30 तक मैंने आपको बता दिये ठीक है यहां पर फिलिंग नहीं होती तो इस टेबल की जो आउट लाइन है वो मैं आपको बता देते हो यह कुछ ऐसा होता है मैं यह डॉट्टिर लाइन रब कर रही हूं यह कुछ ऐसा है ठीक है यह है यह यहां पर अगर मैं ड्रॉ कर रही हूं उसके बाद यहां बीच में कुछ नहीं होता यह खाली जगा है ठीक है उसके बाद यह जो है ठीक है तो यह जो मैंने वर्टिकल लाइन जो की है यह जो पूरी लाइन है अगर मैं इस पूरी लाइन की बाद करूँ तो यह पूरा एक क्या होता है ग्रूप इस पूरे का ए एक ग्रूप है ऐसी 1,2,3,4,5,6 करते एटीन ग्रूप्स बन जाते हैं ठीक है और ऐसी ही अगर मैं इस लाइन की बाद करूँ जैसे 1st लाइन फर्स लाइन के अंदर हाइड्रोजन और हीलियम आ रहा है ठीक है, होरिजोन्टल लाइन तो ये क्या बनाती है, पीरियड ये ऐसे ही 1, 2, 3 करके ऐसे ही, जैसे ये वला एक पीरियड बन जाएगा ठीक है ये एक पीरियड है similarly एक ये पीरियड है एक ये है ऐसे करके 7 पीरियड आ जाते हैं प्रियोडिक टेबल के अंदर अब ऐसा पीरियड बनाने का ऐसे ग्रूप्स बनाने का मकसद क्या है देखो, जब हम किसी चीज की ग्रूपिजम करते हैं तो ग्रूपिजम हम तब करते हैं में दिख रहा होता है कि उनके फीचर्स आपस में मिलते जुलते हैं similarly अगर हम periodic table के अंदर scientist ने groups बनाया है या periods ने उनके अंदर कुछ नो कुछ features same होंगे ठीक है हमने उनके बारे में discuss नहीं करना क्योंकि आपकी चोटी classes है ठीक है तो अभी तक हम क्या करेंगे मैंने आपको यह बताया कुछ ऐसे इनके features होते हैं मतलब अगर मैं hydrogen की बात करूं तो hydrogen के कुछ features lithium, sodium, potassium इनके साथ मिलेंगे similarly beryllium, magnesium इनके features इस अपनी raw वाले elements के साथ मिलेंगे एसी scandium इनकी अपनी raw वालों के साथ मिलेंगे लेकिन कुछ ऐसे features होंगे जो कि यहां से लेकि जब हम पीछे तक जाएंगे तो वह जैसे एक होता है किसी का size बढ़ता है तो left to right गए तो size क्या होगा? decrease एक trend है यहां से यहां जाएंगे left to right तो size decrease होता है ठीक है वो क्यों होता है उसके बारे में हमने discuss नहीं करना ठीक है तो यहां तक elements कुछ ऐसे arrange होते हैं इसलिए मैं आप कहते हैं कि आप series में learn करो क्योंकि अगर series में learn करोगे तब ही तुमें exactly समझ आएगा I hope यहां तक आपको clear हो चुका होगा Don't turn कर लो अब हम बात करते हैं atoms की molecules की जो भी states of matter है कोई भी states of matter तो अगर states of matter की मैं बात करूँ तो आपको पता है solid होता है liquid होते हैं और gas होते हैं ठीक है तो अगर solid की मैं बात करूँ solid की अंदर आप कोई भी चीज़ है कोई भी आइटम है लाइक अगर वुड है तो क्या कहूंगी कि वुड जो है काफी सारे atoms of carbon से मिलकर बनी होई है बहुत सारे carbon की molecules है बहुत सारे water के molecules मिलकर क्या बना देते हैं लिक्विड बनाते हैं तो एन जो वाटर का यह molecule है ठीक है अब यह water का molecule दो hydrogen और एक oxygen के atom से मिलकर बना हुआ है ठीक है एक gas के अंदर oxygen gas है hydrogen gas है जब आप कोई चीज बना रहे होते हो अगर उसके पैरों में मतलब सब्सक्रिप्ट आप लगा रहे हो कुछ भी 1 2 3 4 1 का मतलब तो आप सिंपल लिखोगे यहां पर जैसे हो वन है तो कुछ लिखने के जूर्ट नहीं है 23 लिखना होता है यह और कोई नंबर हो तो लिखना होता है और अगर टू है नीचे है यहां पर दो atom है यह molecule है यह दो oxygen atom से मिलकर बना हुआ है यह क्या शो करता है कि दो hydrogen से मिलकर बना हुआ है ऐसी और भी बहुत सारे gases होती हैं तो ultimately क्या हमने बात की कि states of matter के अंदर जितनी भी states है वो ultimately atom से मिलकर बनी हुई है ठीक है आई हो आपको यह atom का procedure यहां तक समझ आ चुका होगा अब इसके बात और अगर मैं बात करूँ atom तो यह है atom जो की क्या होगा spherical shape में होगा ठीक है spherical shape में जैसे आप एक ball ले लेते हो tennis की प्लास्टिक ball नहीं tennis की ball जो की अंदर से भी पूरी फिल लोती है अब यह atom जो है atom के center में क्या होगा nucleus है ठीक है atom के center में nucleus है अब nucleus होता क्या है देखो atom है atom का कुछ atomic मैंने atomic number के वाले में बोला था कि जब जितने number पर वो discover हुआ तो उसका number आ गया अब atomic mass के उसका जितना भी भार होगा atomic atom का वो उसके nucleus में होता है ठीक है इसके अंदर ही सारा उसका mass होता है क्या atomic और जो nucleus जो होता है वो किसे मिलकर बना होता है वो protons और साथ में neutrons से मिलकर बना होगा है ठीक है यह हमारे पास atom है और यह हमारे पास nucleus nucleus तो nucleus जो है हमारे पास ठीक है nucleus के अंदर क्या है protons है प्लस Neutrons ठीक है? Proteins & Neutrons क्या है? Protons जो है वो positively charged होते है positively charged और जो Neutrons होते हैं वो neutral होते है जैसे nature होता है कोई positive nature का होता है इनसान, कोई negative nature का होता है कोई neutral होता है जिसको कोई फरक नहीं बढ़ता सेम ऐसी neutron और protons यह subatomic particles होते हैं मतलब atom के अंदर रहने वाले particles अब क्या होता है कि इसके चारों और electrons जो होते हैं, nucleus के चारों और ऐसे गूम रहे होते हैं गूम कैसे रहे होते हैं? orbit के अंदर गूम रहे होते हैं orbit क्या है अब? जैसे कि अगर मैं बात करूँ, गलेक्सी की बात करूँ, अगर मैं किसी बात करी उं, गलेक्सी की, तो गलेक्सी के अंदर क्या है? यहाँ पर यह हमारे पास teu new sun है. Sun एक orbit है, दूसरी orbit है, तीसरी, चौती, ऐसे बहुत सारी orbits है, तो यहाँ पर अगर कोई घूम रहा है तो हम कहा देते हैं Mercury है जी, first orbit के अंदर, second orbit में अगर कोई है Mercury Venus, third में अगर कोई है तो Earth है, ठीक है, ऐसे ही Mars है, तो बहुत सारी है ना ऐसे, तो similarly क्या होगा कि same nucleus, हनको जगा मानो की nucleus, ठीक है, उसके बाद जितने भी यह घूम रहे हैं तो यहाँ electron घूम रहे हैं, अपनी orbit में घूम रहे हैं, जैसे यह Mercury वाला सिरफ अपनी ही orbit में घूमता है, कभी भी Venus वाले orbit में नहीं जाता, Venus कभी Earth में नहीं जाता, या Venus कभी Mercury में नहीं आता, similarly जो electron अपनी orbit में है, वो अपनी orbit में रहते हैं, ठीक है, और क्या है, यहाँ इलेक्ट्रोंज है इलेक्ट्रोंज जो है वो क्या होते हैं वो होते हैं नेगटिव ली चार्जड ठीक है अब आपको होगे कि एक और चीज जैसे आपने देखा है कि अब अर्थ सन के चारों और ये सारे planets घूमते हैं ठीक है अब आपने देखे कि sun जो होता है इसकी attraction sun क्या है उसको attract करके रखता है attract करने से क्या होता है कि वो अपने और खीचता है ठीक है लेकिन घूमने की वज़े से जब वो ऐसे घूम रहे होते हैं ठीक है मरकरी या कोई भी planet है वो कुछ force वो कुछ बाहर की और भी धक्का लगाते हैं ठीक है मतलब उसको repulsion भी लग रहा होता है जहां sun उसको खीच रहा होता है वहां कहीं मरकरी पीछे की और भी जा रहा होता है कैसे एक चीज और example बताते हूं जैसे अगर आप एक अगर आप दो friends ऐसे करके एक दूसरे को पगड़के घूमते हो उससे क्या होगा कि आप दोनों का जहां पर हाथ ऐसे लगा होगा उस पॉइंट पर आपका अट्रेक्शन लग रहा होगा कि आप एक दूसरे को खीच रहे हो ठीक है अट्रेक्शन कर रहे हो लेकिन आपकी बोड़ी जो है बाहर की तरफ पीछे की तरफ धकेली जाती है ठीक है अपने आप होता है आप खुद नहीं करते जतनी मर्जी कोशिश क कर लो जब आप ऐसे करके अच्छे से तेज राउंड लगाते उपने फ्रेंड के साथ तो क्या होता है आप अट्रेक्शन कर रहे हो पर आपकी बोड़ी पीछे की और जा दी है आगे की और आप कोशिश कर रहे हो लेकिन पीछे की और भी आपकी बोड़ी जा रही है तो से प्रोसीजर यहां पर भी होता है मरक्रीज होता है घूम रहा होता है उसको सन भी अट्रेक्ट कर रहा होता है लेकिन वह कहीं न कहीं पीछे की और जा रहा होता है जितना उसको आगे से अट्रेक्ट मिल रहा होता है उतना वह पीछे की और जा रहा होता है इसलिए वह अपनी ह निूट्रोन का हम देखें घीन, निूट्राउन तो निूट्रल थिकandhone रोटाउन जो होते हैं वह पॉजितिव लिए चाइज़ होते हैं अब पॉजितिव को नेगिटीव अट्रेक्ट करें का ओपसेट चार्ज हमेशा नेगे ठीके अब आपको ओगे कि मयम्या पर तो और्बीट साथी होती है उसके अंधर कौन से और भीट होती है वोगी बताते हूं आपड़ को कि यह हमारे पास क्या है नूपलियस है तो nuclei's کے बहार, सबसे पहले वाली शो शेल होती है, उसको हम बोलते हैं, k shell. उसके बाद हम बोलते हैं, l shell, फिर m, फिर n. ऐसे k, l, m, n, shell होती है. ठीक है? इनको हम shells बोलते हैं. ठीक है? k, l, m, n, shell होती है. हर एक shell के अंदर fix होता है, कि इतने electron आएंगे. आएंगे maximum 2 आएंगे 2 से जादा नहीं आएंगे L के अंदर 8 इसके अंदर भी 8 और इसके अंदर 18 electrons यह number of electrons की मैं बात कर रही हूं तो अगर मैं बात करूं यह nucleus है तो इसके के में यह के में एक electron और दूसरा electron आसकता है दो आसकते थर्ड नहीं आ सकता एक भी हो सकता है लेकिन maximum 2 अगर मैं L की बात करो तो इसमें कुछ 8 आएंगे electrons इसमें 8 आएंगे और इसमें 18 electrons फिल हो सकते हैं maximum ठीक है अब अगर मैं यह चीज़ आपको समझ आ चोकी होगी electron proton neutron atom के बारे में ठीक है अब electron proton neutron का आपको समझ आ गया तो सबसे पहले मैं elements लिखती हूं जो फर्स्ट एन elements है और उनका यहां पर 8 atomic नंबर लिख दो फर्स्ट नंबर पर हाइड्रोजन है नंबर टू पर है हीलियम फिर लीथियम बेरिलियम बोरोन कार्बन नाइट्रोजन ऑक्सीजन फ्लोरीन नियोन 345678910 अब बच्ची क्या होता है कि जो हमने बात की थी कि यह एटम यह न्यूकलियस है यहां पर के है इसमें टू इलेक्ट्रोन होते हैं एल है एट है इसके अंदर भी एट यह हमने मैक्सिमम की बात की थी ठीक है बच्चों अब क्या होता है कि जितने भी हम एटम्स कर रहे होते हैं यह जितने भी एलिमेंट्स कर रहे होते हैं तो हर एलिमेंट की इच्छा क्या होती ऐसी हमारी mentality होते है तो same as mentality element की भी होती है element के पास यहां पर center में तो nucleus है ठीक है उसके बाद के L M N shell के अंदर वो 2888 18 maximum कर सकता है लेकिन अगर मैं बात करूं hydrogen के case की hydrogen atomic number 1 है अगर hydrogen एक और चीज़ इलेक्ट जितना atomic number होता ना बच्चे उतना ही वह उसके अंदर और यहां पर कुछ elements के name लिखे होएं ठीक है तो सबसे प्रहले क्या होता है कि एक कोई भी element है उसके center में क्या होता है यह nucleus जो होता है एक atom के center में क्या होता है है अगर यह atom है उसके center में nucleus होगा और electron जो होता है वह चारु तरफ रिपॉल कर रहा होता है ठीक है एक लाग्यों के पहले इन पहली शेल होती है इसके बार एक शेल होती है जिसको हम बोलते हैं के शेल और फिर एल शेल एम और एन जो के शेल होती है उसके अदर maximum two electron फिल हो सकते हैं एल के अंदर maximum eight M के अंदर maximum eight and M के अंदर maximum 18 electrons फिल्क हो सकते हैं ठीक है उससे कम भी हो सकते हैं लेकिन maximum यह होती है अब हर element जो क्या चाहता है कि हर element चाहता है कि मेरे पास तो जो एक शेल है वो completely फिल हो मतलब अगर उसके पास जैसे अगर hydrogen के अगर मैं बात करूं तो एक और चीज़ यहां से एक हर element क्या चाहता है कि उसकी शेल completely फिल हो ताकि उसकी stability बढ़ जाए जैसे एक और अगर किसी के पास atomic number जितना है उसका उतना ही उसके अंदर क्या होगे इलेक्ट्रोन होते हैं और अगर आपको atomic mass निकालना है तो आपको क्या करना होगा proton plus neutron को add करना पड़ेगा और आपके पास mass निकल आएगा proton plus neutron जब आपको atomic mass निकालने को बोलेंगे तो आपको question में हमेशा neutron दिये होंगे अगर आपको neutron निकालने के लिए बोला जाएगा तो आपके बस atomic mass दिया होगा ठीक है और atomic number अगर आपको पते तो आप electron और proton बता सकते हो ठीक है तो यह सब चीज़े अब उसक है कुछ atomic number यहां सब्सक्राइब अगर देखो इलेक्ट्रों देखने से यहां पतलते है हाइट्रोजन के अंदर इलेक्ट्रों वन है और proton क्या एगा वन हीलियूं के अंदर टू है तो तो देखियों का अगर नंबर 3 है तो 3 एलेक्ट्रों 3 प्रोट्रों बेरिलियूं के 4 प्रोट्रों के 5 एलेक्ट्रों 5 प्रोट्रों करबन 6 6 7 7 in 8 9 9 10 10 अब मैंने तुम्हें क्या जो है वो फिल कैसे होते के अंदर अगर यहां पर यह हमारे पास किया है नूप्लिएस है तो नूप्लिह के बार जो के शहलब उसके इंदर मेक्सिमूम दो 5-11 5 एलेक्ट्रों मब बात करो अगर 18 इनेक्रोन मैक्सिमम होते हैं मैक्सिमम भरे जाते हैं अब उसे कम भी हो सकते हैं अगर हाइडोजन की बात करो अगर मैं फिलिंग करने की कोशिश करूं तो के शेल के अंदर इसका वन इलेक्ट्रोन चला जाएगा तो के अंदर अगर वन इलेक्ट्रोन आता है बच्चों तो उसके अंदर मैक्सिमम कितने जा सकते हैं हाइडोजन के केस के अंदर ये अगर न्यूपियर्स है तो उसकी के शेल है तो एक इलेक्ट्रोन यहाँ पर ऐसे आ गया अब यहाँ पर एक तो खाली जगा है ठीक है अब तो अब क्या कहता है या तो कोई मुझे दे दे या मैं किसी को अगर हाइडोजन लेता है पहले नंबर पे होने का ये भी मतलब होता है है कि उसका झतना नंबर कम उसका साइज भी कम होगा अब हाइडोजन का जो इतना छोटा है तो अगर अगर किसी और से electron ले लूँगा मेरे पास तो h के उपर negative charge आजएगा ठीक है मेरे उपर negative charge आजएगा अगर negative charge आजाता है तो मैं तो stable ही नहीं हूँ ठीक है तो इससे मेरी stability कम हो जाएगी ठीक है लेकिन अगर मैं ये electron किसी को दे देता हूँ तो मेरे पास h positive बन जाएगा और अगर मेरे पास h positive बन जाता है तो मेरी वहाबा होगी तो मेरी praise होई कि क्यों ये छोटा बच्चा भी है छोटा atom है और उसने उपर से अपना दे दिगा और उसने देने से क्या होगा जैसी वह उपना electron किसी को देगा तो hydrogen जो है उसके nucleus के अंदर तो already proton और neutron पड़े हुए है तो बाहर खाली का खाली रह जाएगा अगर किसी का पूरा shell खाली रह जाए या पूरी भर जाए या half भर जाए तब उसकी stability बढ़ती है stability कब maximum होती है आपको बता देते हो stability maximum ना बच्छों तीन कंडिशन में होती है या तो empty हो आपकी shell पूरी के shell के अंदर दो electron तो पूरी चाहे empty हो जाए तब भी आपके stability बहुत बढ़ जाती है या आप क्या कर दो half field हो जाए तब भी stability बहुत बढ़ जाती है मतलब अगर तू का केस नहीं ठीक है अगर हमें hydrogen का इसके अदर देख लूँ ठीक है तो half field के केस में भी बढ़ जाती है और full field के केस में भी भ्यड़ जाती कि पूरा बर रहो ठीक है तो हमनी صिर्प empty देखना है और full field देखना है half field नहीं देखना अभी अभी हमने नहीं देखना क्यों नहीं देखना वह इसलिए नहीं देखना क्योंकि यह तो बच्छे शेल्स होती है शेल के अंदर भी आगे सब शेल्स होती है उसके केस में हम हाफ फिल्ड के अंदर देखते हैं ठीक है तो हम सिरफ अभी empty और full field की बात करेंगे तो यहां पर क्या हो जाता है है एच पोजटिव जब बनता है तो empty हो जाता है उसे घर से में बढ़ेए तो मैं यहां पर साथ के साथ रफ गदी रहते हूं और आपको बताती हूं अगर मैं यहां पर helium की बात करूँ तो helium के case में two electron है अगर यहां पर इसका positive part है positive मतलब यह इसका अगर nucleus है दिखें, nucleus मतलब इसके अंदर proton है, neutron है और इसकी यह क्या है, case shell है, इसकी LM यह shells है तो दो electron है helium के, हिलियम के अगर मैं case की बात करूँ तो यहां पर एक electron, दो electron है, ठीक है, जब दो electron यहां पर fill है ठीक है, तो helium को तो ना तो देने की ज़रूर है, ना ही लेने की ज़रूर है जब कोई element अपना electron किसी को देता है, तो उसकी उपर positive charge जैसे hydrogen यह उपर positive charge आया जब कोई किसी से electron लेता है तो उसके उपर negative charge जाता है जैसे हम oxygen का case देखेंगे ठीक है तो उसके उपर negative charge जा जाता है अब यहां पर आपको पता लगा कि helium ठोपो ना तो देने की जूरत ना लेने की यह तो पहले से ही stable बैठ है तो कि इसका फूरा फुल्फिल है तो हम helium क्या है helium करते है मैं तो ऐसा ही रहूंगा ना तो मैं किसी के साथ किसी को कुछ देता ना मैं किसी से कुछ लेता है अब मैं बात करते हूं लीथियम की अगर मैं लीथियम की बात करों यह यह रही होते हुए तो यहां पर यहां पर नहीं आएगा ठीक है अब जब के की अंदर 2 है एल के अंदर जो और 6 होनी चाहिए साथ, लोग साथ, इलक्त्रों को, एड्ड करना, या तो अब इसको भरने के लिए, आप complete करने, हमने देखना है, कि किसी तरह, शैल complete हो जाए चाहे वो कोई भी शैला हमें complete चाहिए या complete चाहिए या हाप बिल्कुल ही empty चाहिए तब ही stability वनेगी तो अगर मिलेको stability चाहिए lithium के case के अंदर तो मैं क्या कमूँगी कि भई मिलेको तो या तो तुम 7 electron दे दो ठीक है या तो मुझे 7 electron दे दो या मुझे एक electron ले लो ठीक है या 7 electron दे दो यूस्ट एक electron ले लो अब मुझे बताओ अगर तुमहीं कह दिया जाहे कि या तो तुम 100 रुपए दे दो या 700 लेने से अच्छा तो एक ले लो अगर एक लेने से लीथियम की इनके कारण स्टेबिलीटी आ जाती है के उसका नहीं लेकिन उसकी स्टेबिलीटी आ जाती है तो नहीं जाएगा क्योंकि उसने एक इलेक्ट्रोन दिया है ठीक है आई होप यहां तक आपको यह तीन केस पर मज़ आ चुके होंगे एल आई पोजिटिव तक डाक अगर मैपूरलियम के केस की बात करूओं तो यह हमारे पास लोगियर से नीयोंकियर के अंदर मैं फिर्से बता हैं प्रोटोर और नीूट्रों होते हैं पच्छ नीयूट्रोन का तो कोई मतलब भी नहीं है neutron बस बैठा है लेकिन आपको कहीं पे भी कतंग नहीं करेगा ठीक है सिरूफ और सिरूफ neutron add करने से proton के अंदर atomic mass बनते हैं बस इतना सा function लीत है अब हम न्यूपियस की बात कर रहे हैं न्यूपियस के चारों और यहां पर K, L, M, N ऐसे shells होती है अब K के अंदर 2 electron maximum इसके अंदर 8, 8, 80 है अब अगर मैं बात करूं बैरिलियम की तो बैरिलियम के नमबर है 4, 4 मतलब 4 atomic, 4 atomic नमबर का मतलब इसके अंदर 4 electron है 4 proton है तो 4 electron है तो 2 electron तो यहां आ गए 2 electron यहां आ के यह पूरी पूरी फिल्ड हो गया के शहल पूरी पूरी फिल्ड अब बचे कितने 2 और बचे मैंने यहां पर 2 यहां डाल दी तो यहां पर 2 electron होगे सेम अब L जो है वो क्या कहें का कि या तो 6 electron दे दो या कोई मेरे 2 electron ले लो तभी जाकर मैं जिन्दा रह पाऊंगा और तभी जाकर मैं stable रह पाऊंगा तो क्या किया इस ने क्या सोचा मैं 6 electron तो किसी से देता लेता नहीं हूँ ठीक है और आप क्या करो 2 electron सुरी 2 electron मुझसे ले लो ठीक है अगर 2 electron ले लेता है मतलब वो दे लेता है इस किसी को तो BE 2 positive होगे दे दिया ना उसने तो 2 positive आप दे लेगा BE 2 positive अगर मैं वरोन की बात करूं तो वरोन का case के अंदर क्या होगा यहां पर एक electron दूसरा तीसरा चुत्त और पांच और यहां आएगा यहां जब 5 electron आ गए उसके पास तो 3 electron है अब या तो वो क्या करें 3 electron किसी को किसी वो क्या कहता है कि मेरे 3 electrons ले लो या फिर मेरे को 5 electron दे दो ठीक है अब क्या होगा कि 5 electron तो वो कोई देगा नहीं उसको तो उससे अच्छा वो क्या कहेगा कि किसी से लेने से अच्छा मैं अपने ही electron दे देता हूं मेरी stability बढ़ जाएगी ठीक है तो यहां पर क्या होग बी 3 positive आ जाएगा yes तो carbon के अगर हम बारी ले तो carbon के अंदर क्या होगा यह हमारे पास nucleus है ध्यान से सुनना nucleus है यह हमारे पास K है यह L है M है L है तो K की अगर मैं बात करूं तो इसके case में क्या है 6 और 6 electrons है 6 protons है तो six electron field करने है two यहां आगे one two three four यहां पर कितनी जगा बज़ी उसके पास four vacant space होच गई अब यहां पर क्या है या four electron दे दो या मुझसे four electron ले लो जैसे बाकियों ने कहा था लेकिन क्या होता है कि कारबत कुछ ऐसा इंसान है ऐसा element है जो कि सब के साथ बहुत अच्छे से बना कर रखता है जैसे किसी इंसान के पास क्या होता है किसी इंसान की बहुत अच्छे से लोगों के साथ बहुत अच्छे से उनके साथ connections होते हैं तो जब किसी इंसान के बहु करजा लेना पर जाए तो उसको बहुत इसली से करजा मिल जाता है सेम ऐसा होता है कि कारबन के केस के अंदर वो कहता है कि मेरे पास आधे तो है मैं और आधे मुझे चाहिए मतलब चार मेरे पास है चार मुझे चाहिए तो उसको क्या होता है कि सारे उसको कहते हैं कि हम तुझ सबसे लेने लग जाएगा तो उसके उपर क्या हो जाएगा सी फोर नेगटीव चार्ज आजएगा क्योंकि उसमें लिया सबसे सेम अगर involved करो nitrogen के की सी अगर में nitrogen सबसें लेती हूं तो यह उसका क्या है नुकलियस है तो उसके के शेल के अंदर दो इलेक्ट्रोन आएंगे उसके बाद एक दो तीन चार पांच और थ्री वेकेंट स्पेस उसके बच जाएंगे एल शेल के अंदर वो क्या करेगा पांच या तो ले लो मुझसे या तीन दे दो अब पांच देने से अच्छा तो कम ह के लिए तो यहां पर आगया ना के लिए ऐसी अगर आग्सीजन की बात करो आगर मैं हमकेशन की बात करों अकामआफ करों दो यंकी लोग्ले नुकलियस हुए उसके के अंदर दो आए वे ल की दो टीन चार पांच शे आट है तो दो बहले में आगे के अंदर L के अंदर टोटल आठ हाने चाहिए उसके छे आगे अब दो खाली जगा बच्ची उसके पास मैंने यहां पर इतने ही शो की हैं वैसे दो बच्चों कोई पोजीशन एक्जैक्ट नहीं होती वह कहीं के भी आपको उस और मिल सकते हैं मैंने आपको समझाने के लिए बताया है तो यहां पर दो वेकेंड जगा होगी अब दो इलेक्ट्रों लेने जादा इसी है एस कंपेर टू कि वह छे के शे अपने टोनेट करें तो जब उसने अब आप यहां तक नोट करो येस तो अब अगर मैं नूएं की बारात नीओं का केस अगर आप देखो यह हमारे पर नूक् Pearce नूक्लियस के अंदर प्रोटोन और न्यूट्रों होते हैं k-shell L-shell m-shell n-shell तो यहां पर एक अलेक्ट्रों श्राइब 468 आठे अगे और यहां पर दो आगे sa2 लिपन की चाहिए यह अब नियोन पहले से ही स्टेवल है न तो उसे देने की जूर्ट है न उसे लेने की Recentी ज intelig जैसे की हीलियम पकों तो यह सब ऐसे का ऐसा रही गा थी कि तो इसका जैसे को मैंने तो यहां तक आपको समझ आ चुका होगा कि किसके ऊपर पोजीटिव चार्ज आता है वह क्यूं पोने क्यों आता है जब नेगटिव क्योंड इन सी प्लास क्यों ही अलिए टू गर स..., इस तो हमने चार्ज बनाने का में पता लगया कि चार्ज कैसे आएंगे पोजिटिव क्यों आएगा नेगिटिव क्यों आएगा लेकिन हमने अब उसका चार्ज बनाकर करना क्या है उसका यूज क्या है वो हमने देखिया कि जो की आप पढ़ते हो जो नॉर्मल से आप पढ़ते हो जैसे आपने वाटर पढ़ा वाटर को आप लिखते हो H2O कभी आपने HO2 नहीं लिखा ठीक है आपने हमेशा उसको H2O लिखा है आप अगर कार्बन डायोकसाइड की बात करो तो हम उसको कैसे यह को किसी और की बात करों सुलफेट की अगर मैं बात रूपकरल कुसरो थ्राइस अगर मैं सोडियम क्लोराइड की बात करों तो उसकी आप एनसी जी वे करते हैं अब वाटर का अगर में केस ले लो तो उसके अंदर क्या है मैं वन बाइवन मतार्यों हाइडोजन है और अक्सीजर है हाइडोजन के अंदर आपको पता था इसके अंदर इसकी फिलिंग की थी तो यहां से मुझे पता लाता था यह एच पोस्टिव बना देता है यह को टू नेगिटिव बना देता था है ठीक है जब वो V3 बना देता था यह टू नेगिटिव बना देत था अब क्या होता है बच्चे जो H है यह ओ है वह तो बॉंड बन जाता है जैसे अब हाइडोजन का केस लो तो हाइडोजन ने अपना एक हाइडोजन था हाइडोजन ने अपना एक एक एलेक्टरों दिया और क्या बन गया एच पोजिटिव आयन बन गया लेकिन अगर मैं ओ की बात करूँ कुँ ले लिये फेक जो इसका क्या बन गया था ऐक सिंपल सी डियक्षण होती है कोई भी कैमिकल यान्नral करके लिख सकते हैं ठीक है रियक्टेंट्स या सब्स्रेट रियक्शन करने के बाद प्रोडक्ट दे देते हैं सेम हाइड्रोजन का प्लस कैसे बनता है एक्ट्रोन देने के बाद उक्सीजन का टू प्लस एड़ हुआ जब दो इलेक्ट्रोन उसको मिले और टू नेगिटिव आ गया था अब इलेक्ट्रोन देंगे ना अगर दो हाइड्रोजन आ चाते है दो एज आ डू अर यहां पर ह काँछ cópkin के साथ दो यहां पर आपको समझ आ चुकी होगी अगर आपको कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में लिख देना आपकी लेकिन पूरी कहानी बताने का मकसद ही ताकि आपको समझ आ सके कि एक्चली बुआ के शॉट फॉर्म में आप यहां से बना सकते हो तो अगर मैं यहां पर अगर आपको बात करते हो तो यह एल जो उसके उपर थ्री पोजिटिव चार्ज होता है ठीक है और अगर एसो फॉर्म की नएक बात करूं तो उसके उपर तू नेगटिव चार्ज होता है आप इसको क्रोस मॉल्टिप्लाइब करो एल तू नीचे आ जाएगा एसो फॉर औ है नेगटिव चार्ज होता है जब आप इसकी क्लोस मॉल्टिप्लाइब करते हो तो एन एस यह एल पाजाता है ठीक है थामेशा प्लस और नेगटिव के बीच में ही बांडिंग होती है तो उसके बात अगर मैं बात करो ओक्सीजन टू उक्सीजन की तो ऑक्सीजन है अगर तो हमको चाहिए लेक ने हमने पनाना क्या है एक धूसरे से लेंगे अब तो यह बना लेते हैं वह करते हैं हम बना अबॉट भान रहाएं तो अगर मैं यहां पर बात करूँ यहां लगा हुआ है तो यह हमारे पास कुछ ऐसा बात करूँ एक न दूसरे के साथ बड़ा हुआ है तो अगर जो होता है तो अब यहां पर और बनाता है चार नेगेटिव चार्ज थे मतलब चार नेगेटिव चार्ज क्यों था जब उसने 4 electron लिये थे तब उसके वाद 4 जा गया था बैसे carbon की case में क्या होता है 2K के अंदर थे और 4L के अंदर थे oxygen की case के अंदर क्या था 2K के अंदर थे 6L के अंदर थे इसको 2 की requirement थी इसको 4 की requirement है ठीक है अब 1 carbon को 4 की requirement है वो 4 electron कहां से मिलेंगे यह ऑकषीजन ने आब oxygen कहते है कि तुमने मूद से तो लेकिन मुझे तो दिया नहीं मुझे तो चाहिए थे तो कहते हैं कि बेटा मेरे पास तो खुद के पास जो भी एक्ट्रों पड़े हुए ना वह तुम शेयर कर लो जो जो है वह दीव और पना धाएं और जो बाकी है जीसे कार्वन है flakes जो है कार्वन जो है वह फो बूंड बनाता है नोइसे तो यहां तकस्ता यह घानी विक है कशार्च क्यों आता है कैसे कgew इसकी ओपर आता है कौन सा आता है है फॉर्मूला कैसे बनते हैं तुम्हें मैंने सिंपल वे में एक्स्प्रीन कर दिया तो अब सिरुप एक चीज रहे गी है यहां पर इस टॉपिक के अंदर समझने वाली कि जब ऐसे से मालो सोडियम था सोडियम क्या है एक एलिमेंट है अब यहां इसने क्या बनाया था अपना एक इलेक्ट्रों दे देता है तो क्या था वैसे तो जैसे शुब इड़र सेम नंबर्म में होते तब क्या होते हैं कि प्रोटों और इलेक्ट्रों एक तूसरे को खीच रहे होते हैं अगर अगर यहां पर 1 एलेक्टान यहीं को क्या हो गया अगर 11 प्रोटोन 10 को खीच दें तो कहीं ना कहीं और अच्छे से खीचे जाएंगे तो जो गड़ने ऊपर और और प्रेशर लगेगा तो उससे क्या होगा कि साइज जो होता है आयन का वो क्या हो जाता है डिक्रीज हो जाता है ठीक है तो और यह जो प्लस वाले चार्ज होते हैं इनको हम बोलते हैं कटाइम सिंबीदार भी और तो ऌटीन बनाता हैं चुछ ले लेता है जर्व आगर ईट्डेख्व ले लेता है उंआ जाते हैं onion और सुस्ताइब केंडु sink अब उसको दसको कीचना पड़ रहे है तो उनकी power क्या हो जाएगी कमहोगी इसका Kin хочу जो है ऑप country को बढ़ जैए और जो नेगिटीव से इसको हमहीं आनायन चाहूर और इनका जो साइस क्या होता है इंक्रीज हो जाता है अपने ही एंटम से ठीक है यह सब चीज़ें थी कि कटाय और अनायन के अंदर क्यों साइस बढ़ता और घटता है उसके बाद मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं जब दो एंटम्स मिलकर कुछ बना लेते हैं नया एक प्रडक् कर दाना है और दो चाहिए इन साइथो कि बने उसको यह मॉलिक्यूल्स में आप जैसे घ्रेंस होता है थेलंस Englum लेकिन यह सिरफ वन है अगर मानलों दो एने से ले लू तो मैं कौन की दो मॉलिक्यूल है मेरे पास लेकिक कंपाउंड क्या होगा कोई भी दो यह दो से ज्याद़ आटम मिलकर डिफरेंट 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 आटम मिलकर इस प्रोडक्ट बना लेते हैं उसको हम साथ में कुछ वेलेंसी और साथ में चार्ज की उपर आइंस की उपर ठीक है एंटम की उपर कंपाउंड की उपर यह सब चीज़ें आपको कोई भी डाउट हो आप कमेंट बोक्स में लिख दो और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत बूलना बैल आइकन दबा देना जिस उसकी दो विलेंसी है अगर हाइड्रोजन एक इलेक्ट्रोन देता है तो उसकी एक विलेंसी है जितने वो ले या दे उस नंबर ओव एलेक्ट्रोन को बोलते हैं विलेंसी थैंक्यू है नाइस जाइए